इस वीडियो में हम बात करेंगे CBI ओफिसर कैसे बने CBI एक ऐसी एजिंसी है जो कि देश की सुरक्षा से जोड़े कई मामलों को सुलजाती है बहुत से लोग CBI ओफिसर बनना चाहते हैं लेकिन कुछ एक आधी अधूरी जानकारी की वज़े से अपने इस सपने को पूरा नहीं कर पाते अगर आप भी अपना करियर एज इस CBI ओफिसर प्लान कर रहे हैं तो हमारे ये वीडियो आपको हेल्प करेगा CBI में UPSC और SSC के थ्रूर रिकूट्मेंट होती है अगर आप ग्रूप A लेवल का ओफिसर बनना चाहते हैं तो आपको UPSC का सिविल सर्वेस एक्जाम पास करना होगा क्योंकि ग्रूप A लेवल के ओफिसर के लिए डारेक्ट रिकूट्मेंट नहीं होती इसके लिए आपको UPSC के थ्रूर कंड़क किये जाने वाले IPS एक्जाम को पास करना होगा अगर आप SSE के CGL एक्जाम में अपेर होना चाहते हैं तो मैं आपको बता दो इसके लिए इस साल में एक बार एक्जाम होता है जो कि चार टियर में होता है और इसके लिए minimum qualification, graduation है और age limit 20 से 30 साल के बीच में है SSE CGL के tier 1 और tier 2 में computer based online exam होता है, tier 3 में descriptive written test और tier 4 में document verification होती है इस exam में आपेर होने के लिए male candidates को सौर पेकी application फीस देनी होती है वही महिलाओं और आरक्षित वर्ग के लिए कोई application फीस नहीं है CVM में नौकरी करना अपने आप में ही गर्वर संबान की बात है और इसलिए ये कई युवाओं का सपना भी होता है इस सपने को फूरा करने के लिए जरूरत है सही मार्क दर्शन की जो की हमने इस वीडियो के थ्रू करने की कोशिश की है I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी इसे like करें, share करें For more details you can visit the government section of jagranjoish.com और download the सरकारी नौकरी आप